शनी का राशी परिवर्तन हो रहा है और बहुत ही विशेश है यह राशी परिवर्तन क्योंकि 30 साल के बाद शनी अपनी मूल त्रिकोण की राशी कुम्ब राशी में आने वाले हैं जी हां कुम्राशी में आने वाले हैं शनिदेव 17 जनवरी 2023 से ही शनिदेव जब आ जाएंगे कुम्राशी में तो कैसे फल रहेंगे सबी राशियों के लिए जी हां यह जानने के लिए है चोटा सा विडियो इस वीडियो को लाइक कर दे शेयर कर दे सस्क्राइब करें चनल ब तक भी क्योंकि क़ाई साल की अड़े साती चली कोम राशी की साथी साथ चलहले हैं में यह सब मकर राशी के जो लोग हैं वह साड़े साती देखेंगे और करक राशी के लोग धहिया को अपने उपर ले लेगे साती साथ व्रिष्चिक राशी की ढ़िटिया टर्थ यूज़ार तेइस में दोज़ार चोवएस में और पारी तक चलती गें जी हां किन लोगों की डहिया चल रही है करक राशी वाले और रिष्चिक वाले पर इसके उपर विशेश क्रिपाबी शनी की बनी रहेगी किसी प्रकार के बुरे फल शनी न दे इसके लिए आप इस वीडियो को लाइक तो करी दे साथी सार आप शनी के जो विशेश उपाएं एक करते हैं जैसे चमणे का आपकी क्या रहें इसके अलावा कोई बीविशेश प्रकार का आपको और कोई बड़ा उपाय करनी के आवशाकता तब तक कि आप कि कंप्प्प्वीट वहां काम नहीं की या अनुसंद्धान से जुड़ा हुआ या किसी गुड शिक्षा की प्रापति आप नहीं कर रहे हैं या पिर आपको किसी प्रकार से करकोर सबक बूमबर पर आप उसे संपर करके सश्युम उतर पा सकते हैं अपने प्रशन Eco के अपनी पोनीए दिका सकते हैं और उपाय जो आप को बता है क्या क्या-क्या खास तोर से चंब्डे का दान तेल का दान और तिल का दान यह अवश्य ही करते रहें और सावन के महिने में काली छत्री संद 2023 में एक बार दान कर ही दें किसी भी गरीब को या ज़रूरतमन को तो यह करना कोई विशेश बड़ा काम तो है नहीं शनी की क्रिपा आपके पर बर रहेगी और कभी राशीतर वर्तन शनिदेव कर रहे हैं यह सब आपने आज की वीडियो में जाना इस प्रकार के अन्य वीडियो के लिए लगातार बने रहें चैनल बविशनक्षत्र सा सब्सक्राइब करते चाहिए बविशनक्षत्र को लाइक करें इस वीडियो को और जा जाए शन्देव और जाए शन्देव और जाए शन्देव